तो स्वागत है भाई आप सभी लोगों का एक बार फिर से आपके अपने चैनल केपीएम फैंटेसी एक्सपर्ट पर। और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए कवर करने वाला हूं जो vivo pro kabaddi league है, इसका भाई जो आज के दिन का पहला मैच और टूर्नामेंट का बयासीवां मैच जो कि खेला जाएगा पटना पायरेट्स वर्सेस तमिल थलाइवाज के बीच में। अब इन दोनों ही टीम्स की कंप्लीट इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में मैं देने वाला हूं, तो वीडियो को स्टार्टिंग से लेके एंड तक कंप्लीट देख लीजिएगा। अब अगर बात करें भाई दोनों ही टीम्स की, तो दोनों ही टीम्स में कुछ सिमिलरिटीज आपको जरूर नजर आएंगी। जैसे कि पटना पायरेट्स है और जो तमिल थलाइवाज है, दोनों का भाई स्टार्टिंग का फेज बिल्कुल भी अच्छा नहीं रहा। स्टार्टिंग के पाँच छः मैच बिल्कुल खराब गए। यहाँ पर बात करें भाई पटना की तो पूरी टीम ही खेल रही थी, लेकिन भाई जो यहाँ पर तमिल थलाइवाज है, इनके भाई जो मेन रेडर है, जिनके ऊपर भाई पूरी टीम को जिनके मद्देनजर बनाया गया था, पवन शेरावत, वो स्टार्टिंग के मैच में इंजर्ड हो गए थे और उसके बाद पूरे टूर्नामेंट से रूल आउट हो चुके हैं। तो वहीं दिक्कत आ गई थी भाई तमिल थलाइवाज के लिए। और उसके बाद भाई तमिल थलाइवाज ने वापसी काफ़ी अच्छी की है और हमारे लिए भाई ये मैच काफ़ी अच्छा लग रहा है इन्वेस्टमेंट के लिए। तो मैच को आप अगर वीडियो को आप ध्यान से देखोगे ना, तो ईजिली आप इस मैच में काफ़ी अच्छी इन्वेस्टमेंट करके काफ़ी अच्छी विनिंग कर सकते हो। कुछ यहाँ पर ऐसे प्लेयर्स हैं जिनके बारे में भाई कोई केयर नहीं करेगा, लेकिन आज के मैच में वो आपको बहुत ही जबरदस्त परफॉर्मेंस दे सकते हैं, ठीक है। और दोनों ही टीम का डिफेंस भाई पिछले कुछ मैचों में सर चढ़ के बोल रहे हैं, ठीक है। तो वो चीज़ आपको ध्यान में रखनी। अब देखना मैं डिफेंस के पॉइंट दिखाऊंगा लास्ट मैचेज में। यहाँ पर लास्ट के देखो, यहाँ पर तो हार हुई है पटना की, तो लास्ट मैच में तो वो तो खराब जाना ही था। इससे पहले लगातार यहाँ पर देखिए जिन मैचेज में विनिंग हुई है, इनके डिफेंस को देखना, ठीक है। सुनील को आप देखिए, सुनील के पॉइंट्स देखिए, ठीक है। इसके अलावा भाई यहाँ पर इनका नीरज के पॉइंट्स आप देखिए, ठीक है। तो ये सीन है भाई, जो डिफेंस के ऊपर है ना वो काफ़ी कुछ चीज़ें निर्भर करती है और उसी के बेस पर भाई टीम बनाई जाती है। अब वहीं अगर बात करें तो यहाँ पर आप देख लीजिए तमिल का, यहाँ पर लास्ट मैच में इनकी भी हार हुई है, अदरवाइज इनके भी डिफेंस के पॉइंट देखिए जहाँ पर इनकी विनिंग होने लगी है, ठीक है। सागर गुलिया हालांकि एवरेज चल रहे हैं, बट ये भी आपके लिए आज के मैच में बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे, ठीक है। वहीं अगर बात करें एम अभिषेक लगातार अच्छा कर रहा है, बीच बीच में आता है भाई और ऐसे खतरनाक परफॉर्मेंस देता है। यहाँ पर देखिए तीन मैच में लगातार अच्छी परफॉर्मेंस, फिर यहाँ पर डाउन आ गई, उसके बाद फिर से आप यहाँ पर देखिए परफॉर्मेंस, तो वो सीन है भाई। और यहाँ पर इनके डिफेंस का ही गेम रहेगा, डिफेंस हैवी मैच होने वाला है। जिस टीम का डिफेंस अच्छा खेलेगा ना वो भाई पॉइंट्स, जिसका मतलब डिफेंस ज्यादा पॉइंट लेगा ना, टीम वही जीतेगी। रेडर्स दोनों के चलने के चांसेस है, लेकिन डिफेंस पूरा गेम डिसाइड करने वाले हैं, ठीक है। अब अगर बात करें भाई यहाँ पर सारी चीजों की, तो मैं आपको एक एक चीज बताने वाला हूं, काफी इंपॉर्टेंट मैच है और इसी के हिसाब से भाई हम अपनी टीम बनाएंगे। तो सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, आप वीडियो को लाइक नहीं करते हो, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक एक लाइक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट और बहुत ज्यादा मैटर करता है मेरे लिए, और उन्हीं से मोटिवेशन आता है, आपके लाइक्स क्या लाइक्स से, आपके कमेंट से, उन्हीं से मोटिवेशन आता है। अब अगर बात करें भाई मैच की, तो आप देख सकते हो जो मैच नंबर बयासी है पटना पायरेट्स तमिल थलाइवाज के बीच में शाम को सात बजकर तीस मिनट यानी कि अब से दो घंटे बाद खेला जाएगा। दोनों टीम्स की परफॉर्मेंस देखें तो लगातार भाई हार मिली थी स्टार्टिंग में तमिल थलाइवाज को, तो फिर भी एक जीत मिली थी चौथे मैच में। लेकिन यहाँ पर अगर बात करें पटना की तो लगातार पांच मैच के बाद छठे मैच में जीत मिली थी, ठीक है, तो ये सीन है भाई। उसके बाद यहाँ पर देखिए तमिल थलाइवाज भी काफ़ी अच्छा खेली है, पटना की टीम भी काफ़ी अच्छा खेली है, लेकिन अभी लास्ट मैच में दोनों का रिदम बिगड़ा हुआ है। लेकिन इस मैच में भाई कोई एक टीम तो रिदम के साथ जाएगी, ये चीज़ तो कंफर्म आप मान सकते हो अगर टाई नहीं हुआ तो। और कौन इस मैच में जीतेगा तो अगेन भाई बिल्कुल फिफ्टी फिफ्टी मैच लग रहा है, तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। इसके अलावा अगर बात करें तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, जो भी मेरी फाइनल टीम होगी ना वो आपको टेलीग्राम पर मिलेगी। अब टेलीग्राम के अगर रिजल्ट्स की बात करें ना तो आपके भाई ने झंडे गाड़ रखे हैं, ठीक है। अगर कोई इतनी अच्छी विनिंग करवा रहा हो ना, अभी इक्यासी मैच हो चुके हैं, इक्यासी मैच में से ऑलमोस्ट भाई सत्तर प्लस मैचेज, सत्तर प्लस तो नहीं बोलूंगा बट सिक्सटी फाइव प्लस मैचेज मैंने आपको अल्ट्रा क्लीन स्वीप दिए हैं, ठीक है। यानी कि सोलह मैच हमारे ऐसे गए जिसमें एवरेज भी मैच है और लॉस भी, लॉस वाले भी है। बाकी पैंसठ मैच ऐसे दिए जिसमें अगर कोई आके बोल देना कि भाई इस मैच में मेरा लॉस हुआ है तो भाई मैं छोड़ ही दूंगा सब कुछ, ठीक है। तो ये सीन है भाई। तो अगर आपका भाई विनिंग करवा रहा है तो ज़बरदस्त करवा रहा है, ये चीज़ आपको। अब यहाँ पर आप देख लीजिए कल के मैचेज के रिजल्ट, जो जयपुर मुंबई का मैच था आप यहाँ पर देख लीजिए, मतलब कोई आसपास भी नहीं दिखेगा आपको हमारे, ठीक है। यहाँ पर आप देख लीजिए सिंगल सिंगल कॉन्टेस्ट में भी लॉस नहीं है भाई। और यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर पूरी वीडियो की वीडियो आ रहे हैं। तो लगातार मैं आपको बोल रहा हूँ कि लगातार विनिंग करनी है ना तो भाई टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा। और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कैसे करना है भाई, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहीं से आपको ज्वाइन करना है और वहीं से आपको भाई जो सारी इंपॉर्टेंट चीजें हैं, सारी इंपॉर्टेंट अपडेट मिलेंगी। सर्च करके ज्वाइन मत कीजिएगा क्योंकि आप किसी फेक चैनल पर पहुंच जाओगे, फिर आके मेरे को ब्लेम करोगे कमेंट सेक्शन में। सिर्फ और सिर्फ डिस्क्रिप्शन वाले लिंक से ही ज्वाइन करना है। वहीं अगर बात करें भाई कल के मैच में भी हमने मिनी जीएल विन की है, वो भी आपको दिखा देता हूं, ठीक है। यहां पर अगर बात करें तो यहां पर आप देखिए बावन हजार स्पोर्ट्स में रैंक एक है हमारी, ठीक है। उन्नीस हज़ार में रैंक एक है, थोड़ा और ऊपर चलेंगे, ऊपर नहीं थोड़ा नीचे चलेंगे। यहाँ पर आप देखिए एक लाख बयासी हज़ार स्पोर्ट्स में भी रैंक एक आ रही है। इससे ज़्यादा भाई और क्या ही चाहिए आपको। मैं यही चीज़ आपको बता रहा हूँ कि देखिए जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं ना वो आपको भाई सारी कवर करके दे देगा। तो अब चलिए भाई जल्दी से चलते हैं एनालिसिस की तरफ। यहाँ पर अगर बात करें तो टीम्स की परफॉर्मेंस आपने देख ली है, टेलीग्राम की बात हो ही चुकी है। पटना के स्टार्टिंग सेवन की बात कर लेते हैं। सचिन खेलेगा, रोहित गुलिया खेलेगा और मोनू खेलेगा। तीन रेडर खेलेंगे जिसमें मोनू रेडर से ज़्यादा डिफेंस का काम करेगा। दो मेन रेडर और दो रेडर भाई इनफ है। आप मान सकते हो कि पाँच दो का रेशो रहेगा डिफेंस और रेशो मतलब रेडर्स का। ये पांच मेन डिफेंडर रहेंगे। यहाँ पर सचिन तंवर और रोहित गुलिया कभी कभार टैकल में इनिशिएट करते हैं, मतलब हाथ बटाते हैं, अदरवाइज भाई यही पांच डिफेंडर पूरा काम करेंगे। नीचे आ जाइए भाई, यहाँ पर मैं आपको एक बार पोजीशन आप यहाँ से जरूर देख लीजिएगा। मनीष डुल लेफ्ट कवर, M Chiyane left corner, Sunil right corner, Neeraj right cover, ठीक है। आ जाइए नीचे। यहाँ पर अगर बात करें तो स्टार खिलाड़ी बन के उभरे नरेंद्र कंडोला टीम के सूत्रधार रहेंगे। अगर ये चले तो भाई इनकी टीम चलेगी, अदरवाइज टीम इनकी फ्लॉप भी हो सकती है। Himanshu right raider है, अजिंक्य पवार लेफ्ट रेडर है, और हिमांशु और अजिंक्य पवार ये डिफेंस में भी साथ देंगे। और यहाँ पर ये जो इनके चार मेन डिफेंडर है, इनमें से भाई कोई भी किसी भी दिन चमक जाता है, तो ये सीन है। मोहित लेफ्ट कवर खेलेगा, M Abhishek right cover, Sagar right corner और साहिल गुलिया लेफ्ट कॉर्नर। अब अगर बात करें भाई प्लेयर बैटल की, तो यहाँ से सचिन करेगा राइट साइड से रेड, 50% रेड करेगा मैच की, और ये जाएगा भाई लेफ्ट कॉर्नर पर, ठीक है। लेफ्ट कॉर्नर कौन है भाई यहाँ पर? साहिल गुलिया। इनका साथ कौन देंगे भाई यहाँ से? एम अभिषेक। एम मैं ज़्यादा ऊपर ले गया भाई लाइन, ठीक है। एम अभिषेक भाई इनका साथ देंगे, ठीक है। तो एम अभिषेक और साहिल गुलिया की जोड़ी यहाँ पर रोक सकती है सचिन तंवर को। सागर का साथ कौन देंगे? मोहित। मोहित थोड़ी सी एवरेज फॉर्म में, तो सागर आज यहाँ पर हो सकता है कि सागर को उतना सपोर्ट ना मिले तो ज़्यादा टैकल अच्छे ना हो पाए, क्योंकि जो लेफ्ट कवर है वो थोड़ी सी वीक फॉर्म में इनका नजर आता है। बट अजिंक्य पवार जैसे प्लेयर हो गए, हिमांशु, ये कभी कभी लेफ्ट पर लेफ्ट कवर पर आकर खेलकर अच्छी परफॉर्मेंस दिलवा देते हैं। अब अगर बात करें भाई यहाँ पर जो इनके रेडर है, तो इनके पास मेनली लेफ्ट रेडर है, तो आज इनके जो राइट कॉर्नर है सुनील कहाँ गया भाई, ठीक है, सुनील का रोल इंपॉर्टेंट रहेगा और लेफ्ट कवर का मनीष ढुल का रोल इंपॉर्टेंट रहेगा। एम चियाने और नीरज के पास आज थोड़े से कम चांसेस रहेंगे, और एम चियाने को तो वैसे भाई रेडर्स ज़्यादा से ज़्यादा इग्नोर करके चलेंगे, ठीक है। तो ये सीन आप मान के चलिए, आज के मैच में एम चियाने फ्लॉप हो सकता है, मैं अपनी स्मॉल लीग की टीम में ड्रॉप करके चलूंगा। अब अगर बात करें भाई डेमो टीम की, तो वो तो मैं आपको अभी बना के दे दूंगा, लेकिन जो फाइनल टीम है वो टेलीग्राम पर मिलेगी। यहाँ पर अगर बात करें डिफेंस की, तो सुनील को अपनी टीम में रखेंगे, सागर को, साहिल गुलिया को, एम अभिषेक को, ठीक है। नीरज कुमार को मैं अपनी टीम में लेना चाहता हूं, बट मैं ट्राई नहीं कर पाऊंगा। अगर आपको ट्राई करना है ना तो भाई आप यहाँ से एम अभिषेक की जगह नीरज को ट्राई कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। यहाँ पर अगर बात करें तो भाई मैं अपनी टीम में मोनू को रखूंगा। इसके अलावा अगर बात करें तो यहाँ से सचिन तंवर को अपनी टीम में रखेंगे, बट अब वही बात आ जाती है भाई, क्रेडिट इशू आ जाएगा। तो सचिन को आज के मैच में मैं अभी के लिए ड्रॉप कर रहा हूँ, फाइनल टीम में हो सकता है मैं रख लूँ। और भाई यहाँ से हम अभिषेक को ड्रॉप करके और नीरज, नीरज को अपनी टीम में ले लेते हैं भाई, और फिर भाई हम यहाँ से ईजिली ट्राई कर पाएंगे सचिन तंवर को। तो जो टीम है वो कुछ इस प्रकार की रहेगी और भाई बेहतरीन टीम नजर आ रही है। लास्ट के दो मैच में देखें इनकी परफॉर्मेंस ऐसी कुछ खास रही भी नहीं है। कैप्टनसी की बात करें तो कैप्टनसी जो मेरी इस मैच में रहेगी ना वो सुनील के साथ रहेगी। वीसी की अगर बात करें तो वीसी या तो मैं सचिन को बना के जाऊंगा या भाई मैं नरेंद्र को बना के जाऊंगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। और अभी के लिए चलिए मैं नरेंद्र को वीसी बना रहा हूँ और सुनील को कैप्टन बना रहा हूँ। और वहीं अगर बात करें तो भाई जीएल में आज आपके लिए सागर, साहिल गुलिया ये भाई बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे और सुनील तो रहेगा ही रहेगा। ये तीन प्लेयर बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे सीवीसी के लिए। अभी के लिए जो टीम है वो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट फाइनल है। बाकी अगर कोई भी चेंजमेंट होता है तो उसकी अपडेट मैं आपको टेलीग्राम पर दे दूंगा, टेलीग्राम चैनल जरूर से ज्वाइन करके रख लीजिएगा। लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में और इसी वीडियो के फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। मैं आपको बार बार बता रहा हूं, सिर्फ लिंक से ही ज्वाइन करना है, सर्च करके ज्वाइन मत कीजिएगा वरना किसी फेक चैनल पर पहुंचोगे, क्योंकि मेरा चैनल आपको सिर्फ लिंक से ही मिलेगा। ठीक है, तो लिंक से आ जाइए। मैं मिलता हूं आपसे मैच टाइम पर टेलीग्राम चैनल पर। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।